चाहिए Bihar दौरे पे।
नहीं, उनको बताना चाहिए कि अपहरण क्यों हो रहा है, बलात्कार क्यों हो रहा है, लूट क्यों हो रही है, हत्या क्यों हो रही है, छिनौती क्यों हो रही है, Bihar में महंगाई कैसे बढ़ रही है, Bihar में बेरोजगारों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है और गरीबों का निवाला छीना जा रहा है। इस, इसकी चर्चा करनी चाहिए। और जो बालू से संबंधित लोग हैं, चाहे वो ट्रक चलाने वाले लोग हों, ट्रैक्टर चलाने वाले लोग हों, चाहे बालू ढोने वाले जो गरीब आदमी हैं, उनकी निवाला पर हमेशा छापामारी करने का काम करता, करते हैं माननीय नीतीश कुमार जी। ये बताना चाहिए कि आप चाहते क्या हैं। Bihar की जन, गाड़ी कर, जनता की गाड़ी कमाई का पैसा ये जिलों में घूमकर और अपने पार्टी और एनडीए का प्रचार करने जा रहे हैं। इनसे Bihar का भला होने वाला नहीं है। हर आदमी अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहा है। ये सुरक्षा कब प्रदान करेंगे, ये वादा करें लोगों से कि कब सुरक्षा प्रदान करेंगे असुरक्षित लोगों को।
कहेंगे इस बारे में?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि अभी Manjhi जी का बयान आया है, हमने भी देखा, समाचार पत्रों में भी देखा है मैंने। लेकिन हमको लगता है कि आदरणीय Manjhi जी को पुनः विचार करना चाहिए और जो वादे जनता के बीच में उन्होंने किया था और mahagthbandhan को अटूट बनाए रखने के लिए उनको फिर से एक बार विचार करना चाहिए इस पर निश्चित रूप से। और हमको लगता है कि आदरणीय Manjhi जी mahagthbandhan के अंग रहेंगे आने वाले समय में, आप देखिएगा।
उन्होंने आरोप लगाया कि तेजस्वी यादव की RJD में घमंड ज़्यादा है।
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है तेजस्वी यादव घमंडी है नहीं, और परिपक्वता इतनी उनमें है और उनके तेज से और उनकी जो राजनीतिक सोच है, पता नहीं क्यों इस तरह से बातें करते हैं लोग। और इतने मिलनसार आदमी नौजवान में कौन।